मेरा नाम अविनाश मिश्रा है, मैं यहीं का निवासी हूँ, वाराणसी का।
ये आज अपना जी किस तरीके के मुद्दे को लेकर के आप धरने बैठे हैं?
देखिए, मेरा मुद्दा सबसे बड़ा ये है कि जो अंडर एज लड़कियों के साथ बलात्कार हो रहे हैं, पाँच साल छः साल, जो कि बिल्कुल हैवानियत का एकदम जीता जागता उदाहरण है। सरकार उस पर एकदम भी, भी जो भी निर्भरता है वो एकदम ना बरते। सबसे बड़ी बात यह है कि कोई भी अंडर एज का बलात्कार कर रहा है वो सबसे पहले कोर्ट में जा रहा है, फिर हाई कोर्ट चला जा रहा है, फिर सुप्रीम कोर्ट चला जा रहा है, मामला ठंडा पड़ रहा है, उस जो आरोपी है उसको कोई बढ़िया वकील मिल जा रहा है, फिर वो जमानत ले रहा है। मेरी सबसे पहली ये डिमांड है कि जो भी under age brutal murder के अपराधी हैं उनको तत्काल प्रभाव से सेवा समिति ना दी जाए, तुरंत चौदह दिन के अंदर तुरंत के तुरंत उनको डेथ पेनाल्टी दी जाए, फांसी के तख्ते पर लटाया जाए लटकाया जाए। सरकार का भी पैसा बचेगा और जनता को इंसाफ भी मिलेगा। दूसरी जो मेरी डिमांड है वो ये है कि कोई भी आरोपी जो ब्रूटल मर्डर या फिर बलात्कार पाँच साल की बच्ची या छः साल की अंडर एज लड़कियों का कर रहा है, उनको कोई भी हक ना हो कि वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकें, क्योंकि ये भी उनको बहुत बड़ा बेनिफिट मिल जाता है। आखिर अफजल के लिए हम लोग जब बारह बजे रात को कोर्ट खटखटा सकते हैं तो क्या इस चीज़ के लिए हम लोग नहीं कर सकते हैं? उस ट्विंकल शर्मा बेचारी बच्ची की मैं पोस्टमार्टम रिपोर्ट पढ़ के मेरे ये रोए पूरे खड़े हो जा रहे हैं। शर्म आती है मुझे इंसान होने पे कि एक इंसान इस तरह की दरिंदगी कर सकता है। सिर्फ ट्विंकल क्यों, आसिफा के केस में क्या हुआ है? आसिफा के केस में उसके आरोपियों को उम्र कैद दे दी गई है, उन्हें जीने का अधिकार नहीं है।
बिल्कुल ये बताइए,
वैसी बच्चियों के साथ इतना गलत हो रहा है और उन्हें उम्र कैद दी जा रही है, तत्काल प्रभाव से उन्हें फांसी दीजिए।
बिल्कुल आप ये कब तक ये धरना प्रदर्शन आपका जारी?
जब तक कि हमें मुख्यमंत्री से आश्वासन या गृह मंत्री अमित शाह से आश्वासन नहीं मिल जाता कि हमारी इन डिमांड पे वो लोग पूरा एक्शन लेंगे, तब तक हम लोग बैठे रहेंगे, चाहे मुझे अपने प्राण क्यों नहीं त्यागने पड़े।
क्या बनारस से कोई अधिकारी आपसे मिलने के लिए अभी तक आए?
अभी तक बिल्कुल कोई भी मुझसे नहीं मिलने आया है, ना किसी तरह की कोई भी मुझसे बात करने आए हैं लोग। और मुझे सबसे बड़ी बात यह है कि ट्विंकल शर्मा के सिवा भी न जाने कितने के कितने रेप हो रहे हैं जिसपे किसी का कोई एक्शन नहीं है। तीस तारीख को ट्विंकल शर्मा अगवा हुई थी, आज पंद्रह तारीख है। इस दौरान नेशनल क्राइम इन्वेस्टिगेशन के हिसाब से आप देख लीजिएगा, पूरे यूपी में बयालीस रेप, तीन अपहरण यही बनारस में हुए हैं। आखिर इसका कारण क्या है? इसका कोई कारण नहीं। इसका ये कारण है, आरोपियों को पता है कि हमारा लॉ इतना कमज़ोर है कि हम फटाक से तुरंत भी कोई काम करेंगे और तुरंत दस दिन पंद्रह दिन के अंदर बेल पे बाहर होंगे। इस लॉ की कमी को हमें सुधारना है और इसमें आप सब जनता, आप मीडिया के हमारे भाई, सब लोग हमारा साथ दीजिए, क्योंकि आज ट्विंकल के साथ हुआ है, कल किसी और के साथ होगा, हो सकता है वो अगली माँ बहन हमारी भी हो। कब तक हम लोग ऐसे ही करेंगे? देश की दामिनी के साथ हुआ तब पूरा देश एकत्र हुआ था, पर क्या आज दामिनी के सारे आरोपी को मिल चुकी है सज़ा? किसी आरोपी को मेरे हिसाब से तो नहीं मिली है सज़ा, आपके हिसाब से मिली होगी।
मैं Saurabh Maurya, Sadhna foundation blood commando का संस्थापक एवं राष्ट्रीय सचिव।
जी आज बताइए कि किस तरीके से मुद्दे को लेकर के आज।
देखिए, हमने आज से एक हफ्ता पहले जब ट्विंकल शर्मा का जब मामला उठा और इस तरीके की घटनाएं जब लगातार सामने आने लगी, तो एक इंसान होता है जिसके धैर्य की एक सीमा होती है। आसिफा का सुना, उसके बाद न जाने कितने लोगों का सुना, फिर उसके बाद अलीगढ़ का ये केस आया, टप्पल थाना थाने क्षेत्र का, ट्विंकल का, तो वो सब्र का बाण टूट गया। और हमने उस समय ट्विटर के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, यहाँ तक कि नरेंद्र मोदी जी को चिट्ठी लिख करके हमने उनको बोला कि चौदह जून तक हम इंतज़ार करेंगे, यदि चौदह जून तक आपका कोई फैसला नहीं आएगा तो पंद्रह जून से हम और हमारे कुछ युवा समाज सेवी जो हमारे आज साथी हैं उनके साथ हम लोग पंद्रह जून से भूख हड़ताल पर बैठेंगे। और यह भूख हड़ताल अनिश्चितकालीन तक चलेगी, तब तक चलेगी जब तक हमारी मांग जो हम चाहते हैं उस पर मुख्यमंत्री जी या गृह मंत्री अमित शाह जी अपना कोई फैसला हम लोगों को या एक एक आश्वासन भरा जवाब कम से कम दें कि हाँ, या लिखित तौर पर, मुंह जुबानी नहीं, लिखित तौर पर कि हाँ इस पर हम लोग कार्य करेंगे और बहुत जल्द उन लोगों को फांसी की सज़ा मिलेगी।